नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंशिका। राजनीति में भरी गंद, पाखंड और झूठ बोलकर लोगों को गुमराह करने वाले लोग अब एक एक कर सामने आते जा रहे हैं। राजनीति में अपनी ओवर स्मार्टनेस और खोखले दावों को लेकर एक कांग्रेस नेता राहुल गांधी तो मशहूर है ही, अब इस लिस्ट में एक पार्टी और उनके नेताओं का नाम भी शामिल हो गया है। वैसे तो इनकी राजनीति करने के तरीके से इन्हें नाटक मंडली से कम नहीं कहा जा सकता है, लेकिन इनकी पार्टी में कितने अनपढ़, गुंडे, बदमाश और सड़क छाप लोग भरे हैं, एक एक कर उसका खुलासा अब होता जा रहा है। अब तक तो आप समझ ही गए होंगे कि मैं अरविंद केजरीवाल और उनकी पार्टी aam admi party के नेताओं की बात कर रही हूं। वही अरविंद केजरीवाल जिन्होंने राजनीति में आने से पहले लोगों को ये झांसा दिया था कि हम स्वच्छ राजनीति करेंगे, अच्छे लोगों को राजनीति में लाएंगे, एक भी भ्रष्ट आदमी को पार्टी में शामिल नहीं करेंगे, एक भी बदमाश को, एक भी गुंडे को टिकट नहीं देंगे, और तो और जो भी उम्मीदवार होगा उसकी पूरी जांच होगी, पूरा बैकग्राउंड चेक किया जाएगा और उसी के बाद लोगों को टिकट दिया जाएगा। लेकिन अब जिस तरह के खुलासे हो रहे हैं उससे पता चल रहा है कि जितनी गंदगी aam admi party में है और जितनी जल्दी ये पार्टी गंदी हुई है, भ्रष्ट हुई है, ऐसी तो कोई पार्टी हुई ही नहीं है। राजनीति में आने के लिए अरविंद केजरीवाल ने अन्ना के चेहरे को इस्तेमाल किया, लोगों के सामने झूठी बातें की कि अच्छे लोगों को लाया जाएगा, doctors, engineers, professors, professionals, IT professionals को हम राजनीति में आने का मौका देंगे। लेकिन हकीकत इससे बिल्कुल उलट निकली। गुंडे बदमाशों से भरी इस पार्टी की गंदगी social media पर तेजी से वायरल हो रही है। लोग लगातार इस पर सवाल उठा रहे हैं। ये शख्स कौन है वो आप खुद देख लीजिए। इतने गंदे गंदे tweets इन्होंने किए हैं कि मैं बोल भी नहीं सकती हूँ। आप खुद ही इनके इस शर्मनाक tweets पर नजर डाल लीजिए। बेशर्मी धारण कर बैठे ये नेता दिल्ली कैंट विधानसभा क्षेत्र से aam admi party के विधायक वीरेंद्र सिंह कादियान हैं। सबसे पहले इन्हीं महोदय के शर्मनाक tweets वायरल हुए। ऐसे tweets जिसे देखकर मैं तो क्या आप भी शर्मसार हो जाएंगे कि सत्ता में बैठे ये लोग कितने घिनौने और घटिया हैं। कादियान कथित रूप से हिंदू देवी देवताओं को गाली दे रहे हैं और हिंदू साधु संतों को बुरा कह रहे हैं, और ये तो कुछ भी नहीं है। वायरल हुए कुछ अन्य पुराने tweets के स्क्रीनशॉट में भी कादियान खुलेआम गालियां दे रहे हैं। जून 2017 को दी गई रिप्लाईज में उन्होंने कई लोगों को गंदी गंदी गाली दी है।
आज जब लोग अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मना रहे हैं, ये tweets महिलाओं के प्रति उनकी गंदी सोच को बता रहे हैं। उन्होंने कई रिप्लाईज में महिलाओं के खिलाफ अश्लील और आपत्तिजनक टिप्पणियां की हैं। सोचने वाली बात तो ये है कि आखिर ये लोग किस अधिकार से महिलाओं के खिलाफ इस तरह की भाषा का इस्तेमाल करते हैं। आज जब महिलाएं पुरुषों के कदम से कदम मिलाकर चल रही है तो कादियान जैसे लोग अपनी गंदी जुबान से उन्हें अपमानित कर रहे हैं, क्योंकि इनके सिर में दिमाग नहीं केवल कचरा भरा है। और हद तो तब हो जाती है जब इनके ये tweets निकलकर बाहर आते हैं और इस पर विवाद खड़ा हो जाता है तो ये कहते नजर आते हैं कि इनका अकाउंट हैक हो गया है, क्योंकि लोगों की आलोचनाओं से बचने का इससे अच्छा तरीका तो कोई और हो ही नहीं सकता। लेकिन एक बात समझ नहीं आती, ये इतने पुराने tweets के स्क्रीनशॉट वायरल होते ही ये लोग अपना बचाव करने लगते हैं और अकाउंट हैक होने का हवाला देते हैं। तो क्या इनको पता नहीं होता कि इनका अकाउंट हैक हो गया? ये जो tweets कादियान के वायरल हो रहे हैं वो हालिया नहीं बल्कि 2016 से 2020 तक के हैं। क्या इतने वर्षों तक उनका हैंडल हैक रहा? उन्हें इनकी भनक नहीं लगी? झूठ बोलना ही है तो कम से कम ऐसा तो बोलिए जो हजम हो जाए। ऐसे tweets कर पहले अपनी गंदी सोच का प्रदर्शन करते हैं और फिर उस पर पर्दा डालने के लिए झूठ बोलकर अपनी बेवकूफी भी दिखाते हैं। कादियान की इस हरकत के बाद भाजपा नेता तजिंदर पाल सिंह बग्गा ने कादियान के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराने के लिए शिकायत भी दायर की है और उनकी इस बेहुदा हरकत के खिलाफ सख्त कदम उठाए जाने की मांग की है। कादियान के बाद दो और aam admi party नेता और समर्थक के कथित स्क्रीनशॉट सामने आए हैं, जिनमें वो गंदी गालियां देते हुए दिख रहे हैं। आपकी राष्ट्रीय social media टीम के मीडिया प्रतिनिधि प्रभाकर पांडे के वायरल स्क्रीनशॉट्स में वो आपत्तिजनक भाषा का इस्तेमाल करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर भी आपत्तिजनक टिप्पणी करते नजर आ रहे हैं और ये tweets मुख्यतः 2014 के हैं, वो भी आप देखिए। इसके अलावा खुद को आम आदमी बताने वाले आप समर्थक डेंटिस्ट हसन सफीन के भी कथित स्क्रीनशॉट्स वायरल हुए हैं, जिनमें वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर लगातार अशोभनीय और आपत्तिजनक टिप्पणियां कर रहे हैं। कई खबरों पर प्रतिक्रिया देते हुए उन्होंने पीएम मोदी का नाम लेकर गालियां दी है। ये tweets 2015 के हैं। इनमें उन्होंने मीडिया कर्मियों पर भी अश्लील टिप्पणियां की हैं और भाजपा समर्थकों को उन्होंने निशाना बनाया है। इन दो महापुरुषों के tweets को देखकर पता लगता है कि इन्हें मोदी समर्थकों से कितनी नफरत है। पीएम की तारीफ में दो लफ्ज भी इन्हें इतने बुरे लगते हैं कि ये सात साल पहले भी उनके परिजनों को गाली देते गुरेज नहीं कर पा रहे थे।
शर्मनाक बात यह है कि प्रभाकर ने सिर्फ Twitter यूजर को भद्दी भद्दी गालियां नहीं दी, बल्कि यूजर की मां को भी तमाम अभद्र बातें कही। और जब social media पर ये सब ट्वीट वायरल होने लगे तो आप सदस्य ने अपना अकाउंट प्राइवेट कर दिया। आप समर्थक डॉक्टर सफीन ने भी इसी तरह की बेहुदगी कर अपनी सारी हदें पार कर दी। उन्होंने न अपने कद का लिहाज किया, न ही भाषा की मर्यादा का पालन किया। सवाल यहाँ इन लोगों से नहीं बल्कि अरविंद केजरीवाल से किया जाना चाहिए कि अपनी पार्टी से ऐसे लोगों को टिकट देकर वो जनता की बात करते हैं, दिल्ली के विकास की बात करते हैं, एजुकेशन की बात करते हैं। इन लोगों को न बात करने का सलीका है न लिखने का ढंग। बस गुंडे, बदमाश और आवारा लोगों से ये पार्टी भरी है। ये तो कुछ भी नहीं है, एक से बढ़कर एक भ्रष्ट लोग इस पार्टी में भरे हैं। अभी आप देखिए, पंजाब में मौजूदा विधायक सुखपाल सिंह खैरा के घर समेत कई ठिकानों पर ईडी की छापेमारी हुई है और छापेमारी भी धन शोधन निवारण अधिनियम के तहत की गई। पीएमएलए मामला मादक पदार्थों की तस्करी और नकली पासपोर्ट से जुड़ा हुआ है। इसके अलावा ईडी के अधिकारियों ने खैरा के बैंक लेन देन और संपत्ति के कागजात को भी देखे हैं। एक बार जरा इनके बारे में कुछ बातें भी जान लेते हैं। दरअसल खैरा आपके साथ अपने कार्यकाल के दौरान पंजाब विधानसभा में विपक्ष के नेता थे। 2019 में उन्होंने अपनी पंजाब एकता पार्टी शुरू की और राज्य विधानसभा में दो सीटें जीती। इनके साथ ही केंद्र के कृषि कानूनों के खिलाफ भी ये मुखर आलोचक रहे हैं। अब जब किसान आंदोलन में इनका नाम शामिल है ही और फिर इनके ठिकानों पर ईडी की छापेमारी हुई है, तो खैरा के वकील आरोप लगा रहे हैं कि उन्हें किसानों का समर्थन करने के लिए निशाना बनाया जा रहा है। और ये पहली बार नहीं है जब खैरा विवादों में है। इससे पहले 2015 में उनके खिलाफ ड्रग्स तस्करी को लेकर मामला दर्ज किया गया था। फाजिल्का कोर्ट ने कुछ ड्रग तस्करों की गिरफ्तारी के बाद खैरा को समन किया था। पुलिस ने गिरफ्तार किए गए तस्करों से 2 किलो हेरोइन, 24 जीबी बिस्किट, 2 पाकिस्तानी सिम कार्ड और एक देशी पिस्टल बरामद की थी। और इस दौरान खैरा पर आरोप लगा कि वे अपने पर्सनल सेक्रेटरी के फोन से तस्करों से बात किया करते थे। खैरा के अलावा भी अगर आपको याद हो तो इसी aam admi party के जितेंद्र सिंह तोमर, जिन्हें पहले इनकी सरकार में कानून मंत्री बनाया गया था, उनकी तो लॉ की पूरी की पूरी डिग्री ही फर्जी थी। तोमर और aam admi party ने बड़ी ही चालाकी से कानून मंत्री बनने के लिए तोमर को पढ़ा लिखा तो दिखा दिया, लेकिन जिस यूनिवर्सिटी की डिग्री तोमर ने पेश की थी उसने उनकी सारी पोल खोल कर रख दी। फैजाबाद के अवध विश्वविद्यालय ने दिल्ली हाई कोर्ट में हलफनामा दाखिल करके बताया कि तोमर की ओर से पेश लॉ के प्रोविजनल सर्टिफिकेट फर्जी हैं और उनके रिकॉर्ड में तोमर नाम से ऐसा कोई सर्टिफिकेट जारी ही नहीं किया गया। फिर जब जांच हुई तो पता चला कि तोमर ने 18 मई 2001 को रजिस्ट्रार राजेंद्र प्रसाद सिंह के हस्ताक्षर से जारी प्रोविजनल सर्टिफिकेट नंबर में तोमर को सेकेंड डिवीजन में पास दिखाया गया है, लेकिन विश्वविद्यालय से इस नंबर का प्रमाण पत्र तोमर को नहीं बल्कि 29 जुलाई 1999 को किसी संजय कुमार चौधरी को बीए ऑनर्स राजनीति विज्ञान की परीक्षा के लिए जारी किया गया है। ये प्रमाण पत्र राजेंद्र प्रसाद के हस्ताक्षर से नहीं बल्कि डॉक्टर मोहम्मद गुलाम मुस्तफ़ा के हस्ताक्षर से जारी किया गया था, जिससे साफ हो गया कि प्रमाण पत्र फर्जी है और जाली हस्ताक्षर करके बनाया गया है। तोमर ने खुद को लॉ डिग्री धारक दिखाते हुए बार काउंसिल ऑफ इंडिया से पंजीकृत करवाया और हाईकोर्ट में बतौर अधिवक्ता कार्यरत दिखाया, जो कि पूरी तरह से मनगढ़ंत था। फिर जब तोमर का ये फर्जीवाड़ा सामने आया और उन्हें गिरफ्तार किया गया, तब अरविंद केजरीवाल, संजय सिंह ये सभी कहते नजर आ रहे थे कि बीजेपी दिल्ली में हार गई है तो उसके बाद गिरफ्तार कर रही है, हमें भी गिरफ्तार कर लो, जेल भरो आंदोलन शुरू कर दिया, भगत सिंह बनने की कोशिशों में लग गए। इतना होने के बाद भी अरविंद केजरीवाल तोमर के इस फर्जीवाड़े पर पर्दा डालते ही रहे और कह रहे थे कि हमने सारे कागज देख लिए, सब चेक कर लिया, बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस तक की गई इसे लेकर कि तोमर बेकसूर है। अरे जब सारे तथ्य आपने देख लिए, सब कुछ चेक कर लिया, तो फिर डिग्री फर्जी कैसे हो गई? क्या कोई जादू हो गया? ऐसे ही इनके एक और महान नेता सोमनाथ भारती, अपनी बीवी के साथ कैसा सुलूक किया जाता है उन्हें ये तक नहीं पता, उसे कुत्तों से कटवाते थे। हाल में यूपी में जाकर सीएम योगी को सरेआम मारने की धमकी दे रहे थे। वो भी एक नमूना पार्टी में शांति और तहजीब का उन्होंने पेश किया था, जिसके बाद उनके खिलाफ एक्शन लिया गया, लेकिन केजरीवाल उसका भी बचाव करने में लगे रहे। ऐसे ऐसे कर्मधार लोगों के साथ ये स्वराज लाने की बात करते थे कि हम परिवर्तन लाएंगे, हम गुड गवर्नेंस लाएंगे, राजनीति को साफ सुथरा करेंगे। तो ये कितना बड़ा छलावा है आप खुद देख चुके हैं। और शर्म की बात तो ये है कि खुद इतनी बड़ी बड़ी डींगे हाँकने वाले अरविंद केजरीवाल इनके खिलाफ एक्शन नहीं लेते हैं, बल्कि इनका सपोर्ट करते हैं, क्योंकि उनका सारा ध्यान तो टेलीविजन मीडिया को पैसा देकर अपना चेहरा चमकाने में लगा है, जिससे लोगों को गुमराह करते रहे और अपनी घटिया राजनीति को भी अंजाम देते रहे। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आप तक हमारे खबरों के नोटिफिकेशंस ना पहुंच पाते हो तो अब आप Capital TV के ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।